Hi everyone, welcome back to my channel once again. This is Gaurav. आज के वीडियो में हम लोग करेंगे बैंक निफ्टी की Price Action Analysis और साथ ही साथ देखेंगे कल की लेवल्स। तो जैसा कि हमने कल के लेवल्स आपको बताए थे, मार्केट ने सेम उस लेवल को रिस्पेक्ट किया है। अगर आप देखोगे मार्केट इसी लेवल के आसपास से कंसोलिडेशन क्रिएट किया और एक बढ़िया बुलिश मोमेंटम हमें मिली। These are the 15 minute candles. तो हमें एक बढ़िया मोमेंटम मिली हम अपसाइड की तरफ और सेम मार्केट ने इसी रेंज में आकर एक रिजेक्शन लिया। यहाँ पे एक डोजी कैंडल बनी है, लोग इसे इनडिसिसिव बोलते हैं but it's a decisive candle. हमें बड़ा तो नहीं बट एक अच्छा रिस्क टू रिवार्ड हमें मिल गया। यहाँ पर मैंने ये ट्रेड को अपने फ्री टेलीग्राम कम्युनिटी में शेयर किया था। आप यहाँ देख सकते हो कि बुलिश इनगल्फिंग के बाद हमें यहाँ पर या ग्रीन कैंडल बनने के बाद हमें यहाँ पर एंट्री लेनी है। But I am not expecting कि मार्केट यहाँ से यहाँ चला जाएगा। Just a target for this 43,000 के लेवल्स तक ही मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था मैं टारगेट का, बट लगातार मार्केट ग्रीन कैंडल बना के ऊपर के साइड चला गया और हमें यहाँ तक की टारगेट मोमेंटम जो आप बोलो मिल गई। तो अगर आप निफ्टी देखोगे, निफ्टी की चार्ट, तो निफ्टी आज काफी ज्यादा स्ट्रांग थी। Market somewhat gap down open हुआ, इसी सपोर्ट रेंज पर एक लो बनाया और उसके बाद से एक अच्छा खासा हमें अपसाइड मोमेंटम मिला निफ्टी में। निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर तो निकला बट क्लोजिंग हमें ऊपर नहीं मिली, मार्केट यहीं से रिवर्स कर गया। This blue line is the all time high और उसके बाद मार्केट यहाँ से एक रिवर्सल शो किया। तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि मार्केट कल गैप डाउन ही ओपन हो। अगर फ्लैट ओपन होता है तो फिर हमारे पास ये जो रेड कैंडल है, ये जो ग्रीन कैंडल की विक है, जो मल्टीपल पॉइंट्स हमने मैच कराई है, ये हमारी वर्क करेगी एज अ सपोर्ट अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो। और मार्केट अगर इस रेंज का ब्रीच कर देता है तो हमें एक डाउनसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकती है। बिकॉज अगर आप देखोगे as per the OFT consolidation upside की मोमेंटम, अभी इस रेंज में डाउनसाइड की मोमेंटम पेंडिंग है। तो यहाँ पर अगर मार्केट आता है, प्राइस आती है, तो हमें एक अच्छा मोमेंटम कैंडल मिल सकता है ऐसी रेंज में। तो इसके लिए भी आपको प्रिपेयर रहना है अगर आप निफ्टी ट्रेड करते हो तो। पर्सनली मैं निफ्टी ट्रेड नहीं करता, बहुत ही रेयर करता हूँ, because my specialization in the bank Nifty, मैं बैंक निफ्टी को ही ट्रेड करता हूँ और उसके अलावा सिर्फ और सिर्फ पोजिशनल ट्रेड ही करता हूँ। So let's move on to the Nifty bank. हमारी एंट्री इस ग्रीन कैंडल के हाई के ऊपर बनी। ये ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमारी एसएल थी। हमने अपनी हाफ क्वांटिटी यहाँ बुक की और फुल क्वांटिटी इसी रेंज पर हमने बुक कर ली। We had not gone for this level because I am not expecting this much of momentum. उसके बाद हमें दूसरी ट्रेड जो मिली यहाँ पर मिली। यहाँ पर कैंडल ने ग्रीन कैंडल बनाई, सबने यहाँ पर एंट्री ली होगी, डेफिनेटली मैं कह रहा हूँ यहाँ पर सबने एंट्री ली होगी। और अगले ही पल क्या बन गई यहाँ पर डोजी कैंडल। और कहाँ बनी? एक रेजिस्टेंस पर, एक लेवल पर, कहीं बीच में नहीं बनी है, एक लेवल पे बनी है, एक रेजिस्टेंस पर बनी है। और उसके बाद इस डोजी कैंडल के बाद ही हमने सेल किया। पर्सनली मैंने ऑप्शन को सेल किया है, मैंने बाय नहीं किया पुट को। ये हमारा एसएल था और हमने पूरी क्वांटिटी इस लेवल के आसपास हमने बुक कर ली। ये हमारी आज की दो ट्रेड थी, जिसमें से पहली ट्रेड हमने अपनी फ्री टेलीग्राम कम्युनिटी को भी शेयर किया था और इसे मैंने कहा था कि एज अ लर्निंग के लिए आप इसे देखो। तो आइए देख लेते हैं कल की लेवल्स। अगर आप देखोगे कि मार्केट अपने टोटल रेंज के बीच में समवॉट क्लोजिंग दी है, तो अगर यहाँ पर मार्केट फ्लैट ओपन होता है ना, तो तुरंत फिर क्या होगा, यहाँ पर सुबह में ही 9:15 से ही स्ट्रैडल स्ट्रैंगल पोजीशन बनने शुरू हो जाएंगे, जिसके कारण क्या होंगे, मार्केट में वॉलेटिलिटी क्रिएट हो जाएगी, अपसाइड भी डाउन साइड भी। ऐसा सिचुएशन बनता है तो या तो आप स्कैल्पिंग कर लो या फिर ट्रेड मत ही करो जब तक कि इस रेंज का ब्रेकडाउन या फिर इस रेंज का ब्रेकआउट नहीं हो जाता। और अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, यहाँ पे कंसोलिडेट करके यहाँ पर ब्रेकआउट देता है, चाहे 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे हो या 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हो, आप ब्रेकआउट के बाद अगली कैंडल पे एंट्री ले सकते हो आफ्टर पुल बैक, जिसमें से आपकी पहली टारगेट होगी ये रेंज 60 से 70 पॉइंट आपको मिल जाएगा, जैसे मैंने कल बताया था। और मार्केट समवॉट इसी सपोर्ट पर ओपन होता है गैप डाउन होकर, तो हम लोग यहाँ से छोटा सा स्कैल्पिंग प्लान कर सकते हैं। मैं बड़ा यहाँ से ट्रेंड क्यों नहीं बोल रहा हूँ ग्रैब करने के लिए, बिकॉज अगर आप देखोगे यहाँ पर कि हमारे पास जो है इस जगह पर एक ट्रेंड लाइन बनी हुई है। अगर आप देखोगे क्या बन रहा है, यहाँ पर एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है। टिल नाउ एक बियरिश ट्रायंगल पैटर्न दिख रहा है, but we can not say that beforehand कि जब तक कि इस लेवल का ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन नहीं हो जाता, एनी विच वेज। तो देखिए यहाँ से अगर मार्केट रिवर्स करता है, स्कैल्पिंग ट्रेड पे आपको एंट्री मिल जाती है, तो इस लेवल तक का ही आपको टारगेट रखना है या फिर इस क्लोजिंग तक का टारगेट रखना है। और अगर मार्केट गैप डाउन ही ओपन हो जाता है तो इसके पास में हमको क्या मिलेगा, अपसाइड का मोमेंटम कंप्लीट हो गया as per the OFT, down side का मोमेंटम कंप्लीट हो गया हो जाएगा एज पर द OFT अगर गैप डाउन ओपन होता है तो। फिर अगर मार्केट गैप फिलिंग के लिए जाता है तो हमें एक छोटा सा ही मोमेंटम मिलेगा। तो इसीलिए कह रहा हूँ स्कैल्पिंग के लिए आपको प्रिपेयर रहना है, बिकॉज देखोगे कि यहाँ पर अगर वॉलेटाइल था मार्केट तो इसके ऑपोजिट में हमें मोमेंटम मिली है। लेट मी क्लियर फर्स्ट, अगर आप देखोगे यहाँ पर मार्केट ने वॉलेटाइल सेशन शो किया है तो उसके ऑपोजिट क्या रहेगा, मोमेंटम, हमें मोमेंटम मिली है। और इसीलिए मैंने इसके हाई तक का ही अपना टारगेट बुक कर दिया था। और इसके सामने वापस आएगा तो भी हमें मोमेंटम मिलेगा इसी रेंज में। देखो तो इस कैंडल पे हमें मिल गया, इस रेड कैंडल पर। और अगर मार्केट गैप डाउन भी कर देता है तो इसके सामने ये जो कंसोलिडेशन है हमारा, इसके सामने भी एक हमें डाउन साइड मोमेंटम चाहिए, बिकॉज इसके पास से आपको एक ग्रीन मोमेंटम मिल चुकी है अप साइड के लिए, अब हमें डाउन साइड मिलती है। तो डाउन साइड जैसे हमें मिलेगी तो ये हो जाएगा पूरा कंप्लीट। उसके बाद मार्केट अगर इधर से निकलता है ना तो मार्केट क्या रहेगा, वोलेटाइल हो जाएगा, या फिर इसी रेंज में वोलेटाइल रहेगा या फिर अपसाइड होगा, वोलेटाइल जाएगा। और ऑर्डर फिलिंग टेक्निक तो मैंने आपको हर वीडियो में बता रखा है, तो आप अगर बायर हो तो आप इसे इजीली ट्रेड कर सकते हो। अगर आप आज देखोगे तो हमने इस रेंज का ब्रेकआउट पे ट्रेड नहीं किया है, हमने ट्रेड किया है यहाँ पर इस लेवल पे, ब्रेकआउट से पहले रिवर्सल प्लान किया हमने, और रिवर्सल हमें एक बढ़िया मोमेंटम दे दिया। कब ट्रेड आपको प्लान करना है, कब रिवर्सल प्लान करना है, कब ब्रेकआउट प्लान करना है, ये आपको सीखना पड़ेगा by doing couples of back testing. Back test करते रहिए, अगर कुछ सीखना है तो हमारे वीडियोस को देखते रहिए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो make sure you subscribe to our channel. तो मैं एक काम करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, अपने एक OFT टेक्निक पर क्या करता हूँ, एक पूरा वीडियो ही बना देता हूँ जिससे आपको ऑर्डर फिलिंग टेक्निक ईजिली समझ में आएगी। इसे स्ट्रैटेजी मत समझने की कोशिश कीजिएगा कि इसके अकॉर्डिंग हमें एंट्री एग्जिट करनी है, बिल्कुल नहीं। ये टेक्निक है कि कब मार्केट में वॉलेटिलिटी रहेगी और कब प्राइस मोमेंटम शो करेगा, और 90 टू 95% तो ये करेक्ट ही रहता है as per my back testing. So that's all for the day. Have a profitable trade. Thank you.